हेलो स्टूरेंट्स कैसे हो आप सब बच्चों मैंने पिछली वीडियो में आपको पार्ट 2 का अभ्यास करवाया था आशा करती हूं आपको समझाया होगा आज हम पार्ट 3 का अनुवाद पढ़ेंगे तो बेटा ये जो पार्ट 3 है आपका इसमें है देखिए एकारांत नप नपुनसक लिंग है इस पार्ट में हम नपुनसक लिंग के बारे में पढ़ेंगे और कल की वीडियो में मैंने आपको पुश्प का रूप करवाया था जो एक नपुनसक लिंग है उस रूप का यहाँ पर प्रियोग होने वाला है ध्यान से समझना बच्चों तो पहला पर सजी वह पिटा और इसा लिन स कि लिंग है लेकिन उसके हाथ में है जो चीज वो नपुनसक लिंग है तो उसके με पूछ रहे हैं येह क्या है उत्तर देखिए बच्चो एतत खनित्रम अस्ती एतत मतलब यह है खनित्रम खनित्रम क्या होती है जो खुदाई करने के लिए चीज कामाती है कुदाल जिसे हम हिंदी में कहते हैं कुदाल यह है कुदाल अस्ती का मतलब होता है यह है कुदाल है आगे देखिए श्रमिका खनि पर चला रही है तैकिए यह क्या है एक्तत खनित्रम यह क्रौत है खनिका खनित्रम चल यानी मज्दूर्नी खौर चला रही है जब कोई चीव से मतलब यहां है और जब कोई ची दूर से बताई जाती है, मतलब वह, तो एतत, एतत मतलब यह है, और तत का मतलब वह, वह क्या है, तस्वीर देखिए बच्चों, क्या लिखा हुआ है यहां पर, विश्राम ग्रिहम, विश्राम घर, तो वह क्या है, तत विश्राम ग्रिहम अस्ती, वह विश दिवार नहीं, अस्ती मतलब यहां बेतिकम मतलब दिवार नहीं, अस्ती मतलब है, यहां दिवार नहीं है, समझा है बच्चों? आगे देंकिए, थाड़ पैराग्राफ, एते के, ये एते, एते होता है है ये दो, जो शब्द बच्चों हमने सबसे पहले वाले पराग्राफ में एतत पढ़ा था, वो एक वचन है, मतलब एक चीज को दर्शायेगा, उसी का द्वी वचन है, एते, ये दो, एते मतलब ये दो, ये दो क्या है, देखो सुनार के हात मे अंगूठी बना रहा है तो एते मतलब ये दो अंगूली ये मतलब अंगूठीया स्तह का मतलब है ये दो अंगूठीया है स्वनकार है का मतलब सुनार अंगूली ये अंगूठीया रच्यती मतलब बनाता है या बना रहा है सुनार क्या काम कर रहा है बच्चों अंगूठियां बनाने का काम कर रहा है तो उसमें प्रश्ण पूछा है आपसे एते के ये दो क्या है एते अंगूलिय के इस्ते ये दो अंगूठिया है स्वन कारे अंगूलिय के रच्यती सुनार अंगूटियां बना रहा है आगे देखा बच्चो ते के ते के वे दो ये जो उपर आपने तत पड़ा है बच्चों दूसरे पहराग्राफ में तत का मतलब रहा है बताया मैंने तो ये जो वो शब्द है तत ये एक चीज को दर्शा रहा है ये एक बच्चन है इसी तरह से बच्चों यहां चुते आ है वो दूई बच्चन है मतलब दो चीजों को दर्शा रहा है तो वे दो क्या है तस्वीर में देखो बच्चों दो क्या दिखाई दे रही है बसे दिखाई दे रही हैं दो तो दे बसियाने इस्त है वे दो बसे हैं ते बस याने कुत्र गच्छत हैं वे दो बसे कुत्र का मतलब कहां गच्छत है मतलब जा रही है या जाती है वे दो बसे कहां जा रही है अब उपर इस चित्र में देखिए वच्छ क्या दिखाया हुआ है लिखा हुआ क्या है रेलवे स्टेशन इसक तो रेल स्थान कम का मतलब रेलवे स्टेशन गच्छत है मतलब जा रही है फिर से देखिए ते के वे दो क्या है ते बस याने इसते वे दो बस ये है ते बस याने कुत्र गच्छत है वे दो बस ये कहां जा रही है ते रेल स्थान कम गच्छत वे दो रेलवे स्टेशन जा र इताग्राफ एतानी कानी एतानी का मतलब ये सब इसमें दो से जादा वस्तुएं हैं एतानी जो शब्द है वो बहुचन है किसका बहुचन है एतत का देखे यह जो आपने एतत पड़ा था एतत का मतलब यह है एक चीज के लिए यह है उसके बाद हमने पड़ा था बच्चों एते, एते, मतलब ये दो, दो वस्तों को दशार है, इसी का ही बवचन होता है बच्चों, एतानी, एतत, एते, एतानी, जैसे हमने पढ़ा था पुश्प के रूप में, पुश्पम, पुश्पे, पुश्पानी, ऐसे ही एतत, एते, एतानी, तो एतानी, कानी, ये सब क्या है आप तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा है बच्चों आपको ये क्या है रुमाल क्या है ये सब रुमाल ये सब क्या है प्रश्ण है आपसे पूछा गया है एतानी करवस्तरानी संती ये सब करवस्तरानी का मतलब रुमाल संती का मतलब है ये सब रुमाल है किम एतानी पुरा पुराणानी, फिर question पूछा है आप से, फ्लेश्न पूछ रहे हैं, कि किम एतानी पुराणानी, क्या ये सब पुराने हैं, नै, यहां आपकराम हैं, तो थोड़ा रुकेंगे, नहीं, एतानी तू नूतनानी, एतानी मतलब ये सब, तू का मतलब तो, नूतनानी का मतलब नै, ये तो नए है या ये सब तो नए है समझा है बच्चों आगे चलिए तानी कानी तानी का मतलब वे सब क्या है ठीक है वे सब क्या है अब वोई बात है जैसे हमने एता देते एता नहीं बताया था तो वह में होता है बच्चों शुरू सब एक बच्चन में होता है तत द्वी चिन में होता है बच्चों ते और बहु चिन में होता है तानी तत ते तानी तत का मतलब है ते का मतलब वेदो और तानी का मतलब वे सब जैसे पुश्पम पुश्पे पुश्पानी तत तानी समझा है बच्चों तो तानी कानी वे सब क्या है तानी कदली फलानी संती चितर देखो बच्चो, किसी ज़िका चितर है केलों का, तो वे सब केले के पल हैं, या केले हैं, किम में तानी मधूराणी, क्या वे मधूर हैं, मधूर का मतलब मीठे, क्या वे मीठे हैं, आम, आम का मतलब होता है, हाँ, आम का मतलब संस्कृत में, हाँ, नीचे हलंत जरूर तो रायागा इसमें आम है और फिर हालन्ताम का मतलब क्या है हां तानी, मदुरानी, पोशकानी, चै वे सब तानी का मतलब बे सब नहीं मतलब मीथे और पोशकानी मतलब पोशक पोशन देने वाले ठीक है जी से हम कहते हैं पोशकाणी पोशक चाए का मतलब होता है और हाँ बे सब मीठे और कोशक हैं हां बे सब मीठे और कोशक हैं तो बच्चों यह हमारे तीसरे रहसन का अनुवाद कम्प्लीट हो गया है यहां पर आशा करती हूं आपको अच्छे से समझाया होगा अगर फिर भी आपको कोई प्रोब्लम हो तो आप पूर सकते हों धन्यवाद